नमस्कार, AB Star News देख रहे हैं आप और देश लाइव में मैं हूं आपके साथ सोहन सिंह। देश लाइव में बात करेंगे तमाम अहम खबरों की। शुरुआत करेंगे यूपी से आ रही बड़ी खबर के साथ में। दरअसल सपा नेताओं के घर पर आईटी का छापा पड़ा है। आपको बता दें कि लखनऊ, मऊ और मैनपुरी में सपा नेताओं के घर और ऑफिस में आईटी की छापेमारी देखने को मिली है, जिसकी वजह से सपा नेताओं और कार्यकर्ताओं में हड़कंप मच गया। जानकारी के मुताबिक आगरा के मनोज यादव, लखनऊ में जैनेन्द्र यादव और मऊ के राजीव राय समेत करीब एक दर्जन से ज्यादा सपा नेताओं के घर और आवास पर छापा पड़ा है। छापेमारी की जानकारी मिलते ही दर्जनों कार्यकर्ताओं ने मौके पर पहुंचकर हंगामा शुरू कर दिया। हंगामा बढ़ने की आशंका के चलते मौके पर पुलिस फोर्स को तैनात कर दिया गया है। वहीं मऊ में सपा के राष्ट्रीय सचिव राजीव राय के शहर कोतवाली के शहादतपुर स्थित कैंप कार्यालय पर छापेमारी की गई। इस दौरान वाराणसी की इनकम टैक्स टीम ने राजीव राय को उनके घर में नजरबंद कर दिया। इस पर सपा कार्यकर्ताओं ने हंगामा शुरू कर दिया था। दरअसल राजीव राय पर सपा सरकार में पावर कॉरपोरेशन के भूमिगत केबल बिछाने के काम में भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप हैं। वे विभागीय जांच में भी दोषी पाए गए थे। वहीं आगरा के पंजाबी कॉलोनी निवासी राजकीय ठेकेदार मनोज यादव के आवास पर शनिवार को तड़के आयकर विभाग ने छापा मारा है। बारह गाड़ियों के काफिले के साथ पहुंची आयकर विभाग की टीमों ने पूरे घर को अंदर से बंद कर दिया। राजकीय ठेकेदार मनोज यादव सपा के बेहद करीबी हैं। बड़ी संख्या में लोग इस छापेमारी की जानकारी लेने के लिए उनके घर के आसपास पहुंचे हैं, लेकिन किसी को भी अंदर प्रवेश नहीं दिया गया है। अब बात कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन की कर लेते हैं। दरअसल देश में ओमिक्रॉन के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। आपको बता दें कि देश में ओमिक्रॉन के मामले बढ़कर 113 हो चुके हैं। तो लगातार ओमिक्रॉन से संक्रमित मरीजों की संख्या में तेजी देखने को मिल रही है। अब तक कोरोना का ये नया वेरिएंट 11 राज्यों में फैल चुका है और मरीजों की संख्या जिस तरह से हमने आपको बताया कि 113 हो गई है। महाराष्ट्र में अब तक ओमिक्रॉन के 40 मामले सामने आ चुके हैं। इसके अलावा दिल्ली में 22, राजस्थान में 17, तेलंगाना और कर्नाटक में 8-8, केरल में 7, गुजरात में 5, यूपी में 2 और आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, बंगाल और चंडीगढ़ में ओमिक्रॉन का एक-एक मरीज मिला है। तमिलनाडु में जोखिम वाले और गैर जोखिम देशों से आए 28 यात्रियों के नमूने जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजे गए हैं। अगर कोरोना के मामलों की बात करें तो देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना के 7,145 नए मरीज सामने आए हैं और दो सौ नवासी लोगों की मौत हो गई है। इस दौरान 8,706 लोग भी ठीक हुए हैं। अब देश में कुल एक्टिव मामले चौरासी हजार पांच बचे हैं, जो कि पिछले पाँच सौ उनहत्तर दिनों में सबसे कम है। तो कोरोना को लेकर के तो लगातार राहत की खबर सामने आ रही है। जो एक्टिव केसेस हैं उनमें भी लगातार गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन दूसरी ओर जिस तरह से ओमिक्रॉन वेरिएंट तेजी से पैर पसार रहा है वो कहीं ना कहीं चिंता बढ़ा रहा है। उम्मीद करेंगे कि सरकार, वैसे तो सरकार एहतियात बरत रही है, लेकिन आने वाले दिनों में और भी एहतियात सरकार के द्वारा बरती जाएगी, जो नियम हैं वो कड़े किए जाएंगे, क्योंकि अगर पाबंदियों के पहरे में ढील दी या फिर अभी पहरा नहीं लगाया तो फिर दिक्कतें बढ़ सकती हैं। अब बात मौसम की भी कर लेते हैं। दरअसल दिल्ली समेत उत्तर भारत में सर्दी का सितम देखने को मिल रहा है। पहाड़ी इलाकों में लगातार बर्फबारी और बारिश का सिलसिला जारी है। वहीं मैदानी इलाकों में भी शीतलहर शुरू हो चुकी है। उत्तर भारत के कई शहरों में आज तापमान में रिकॉर्ड कमी दर्ज की गई है। सुबह मैदानी इलाकों में चूरू का तापमान सबसे कम रहा, जो माइनस में पहुंच गया है। वहीं अमृतसर में शून्य दशमलव सात डिग्री तापमान दर्ज किया गया है। बात दिल्ली की करें तो दिल्ली में शनिवार की सुबह सीजन की सबसे ठंडी सुबह रही। राजधानी का न्यूनतम तापमान 6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है, जो इस सीजन का सबसे कम तापमान है। वहीं बीते रविवार को न्यूनतम तापमान 6.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था। वहीं सुबह के वक्त धुंध की वजह से जो वाहन चालक हैं उन्हें भी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और जो ठंड का सिलसिला है वो अभी शुरू ही हुआ है, यानी कि आने वाले दिनों में एहतियात बरतना बेहद जरूरी है ताकि सर्दी से निजात मिल सके। छत्तीसगढ़ के बस्तर संभाग से बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि यहां पुलिस की नक्सलियों के खिलाफ जो अभियान पुलिस ने चला रखा है उसमें पुलिस को लगातार कामयाबी मिल रही है। लगातार नक्सली आत्मसमर्पण कर रहे हैं। नई सुबह नई शुरुआत अभियान के तहत सुकमा के कोर्रा कैंप में एक महिला समेत आठ नक्सलियों ने आत्मसमर्पण किया। बता दें कि महिला नक्सली पर एक लाख रुपए का इनाम घोषित था। आत्मसमर्पण करने वाले सभी नक्सली वारंटी हैं। वहीं सुकमा में ही 206 कोबरा बटालियन और जिला पुलिस बल की कोशिशों से महिला नक्सली कमांडर बदरी ने आत्मसमर्पण कर दिया। बदरी पर सरकार ने दो लाख रुपए का इनाम घोषित किया था। नक्सलियों के लगातार समर्पण से माओवादियों का संगठन लगातार कमजोर हो रहा है। पुलिस अधिकारियों के मुताबिक आत्मसमर्पित नक्सलियों को राज्य शासन के पुनर्वास नीति के तहत सहायता राशि और अन्य सुविधाएं प्रदान की जाएंगी। नक्सलियों के मेडिकल टीम का हिस्सा बनकर मुठभेड़ इत्यादि में घायल होने वाले नक्सलियों का इलाज करने वाली महिला नक्सली कमांडर बद्री ने भी आत्मसमर्पण किया है। इस हार्डकोर महिला नक्सली को डीवीसी विजय द्वारा नक्सली संगठन में भर्ती कराया गया था।
इस महिला नक्सली पर पुलिस ने दो लाख रुपए का इनाम भी रखा था। 206 कोबरा बटालियन और जिला पुलिस बल की कोशिश से कमांडर बद्री ने आत्मसमर्पण किया है। सरेंडर करने वाले नक्सलियों से पुलिस को कई अहम जानकारी मिली है, जिससे फोर्स को कामयाबी मिलेगी। शनिवार सुबह दिल्ली से बड़े सड़क हादसे की खबर सामने आई है। आपको बता दें कि ITO के पास रिंग रोड पर यह हादसा हुआ है। दरअसल एक कंटेनर सुबह ऑटो पर पलट गया तो आईजीआई स्टेडियम के पास सुबह एक कंटेनर पलट गया और ऑटो पर गिर गया। हादसे में एक ऑटो रिक्शा चालक समेत चार लोगों की मौत हो गई है। वहीं इस घटना के बाद कंटेनर चालक मौके से फरार हो गया है। देश लाइव में फिलहाल के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम अहम खबरों के लिए आप जुड़े रहिए AB Star News के साथ, क्योंकि यहां पर खबरों का सिलसिला कभी नहीं थमता।